नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Pratima's unique diary में। दोस्तों, इस वीडियो में शरद पूर्णिमा की पूजा आपको कैसे करनी है, पूजा विधि सरल से सरल क्या है वो आपको बताने वाले हैं। शरद पूर्णिमा जो है बहुत ही महत्वपूर्ण तिथि होती है, माता लक्ष्मी का दिन होता है, ऐसा माना जाता है इसी दिन माता लक्ष्मी का जन्म हुआ था, तो इसकी पूजा ज़रूर करनी चाहिए। इसकी पूजा जो होती है शरद पूर्णिमा की वो रात्रि में होती है, मतलब चंद्रोदय के बाद ये पूजा की जाती है। और हो सके तो किसी खुले स्थान जैसे आंगन में कर लीजिए या फिर छत पर ये पूजा करें तो बहुत अच्छा है, जैसे क्योंकि चंद्रमा की भी पूजा इसी दिन की जाती है। इस दिन चंद्रमा अपनी पूर्ण सोलह कलाओं में रहता है, तो खुला आसमान के नीचे अगर करें तो बहुत अच्छी बात है। साथ साथ में चंद्रमा पूजन भी हो आप उसी साथ में कर सकते हैं, नहीं तो आप चंद्रमा की आकृति बनाना सकते हैं। अगर जैसे छत नहीं है, बड़े शहरों में आंगन नहीं है, तब फिर आप कमरे में ही कर सकते हैं। सबसे पहले पूजा की एक चौकी ले लीजिए। ये पूजा आप अपने घर के मंदिर में भी कर सकते हैं और बाद में छत पर जाके चंद्रमा को अर्घ दे सकते हैं। लेकिन अगर चौकी पर कर रहे हैं, जैसे आंगन में कर रहे हैं या छत पर कर रहे हैं, तो आप एक चौकी ले लीजिएगा, उस पर पीला या लाल कपड़ा। देखिए विष्णु भगवान का और गणेश भगवान, इन सभी का प्रिय रंग पीला होता है, तो अगर पीला कपड़ा लें तो बहुत अच्छा माना जाता है। पीला कपड़ा ले लीजिए और उसके बिछा लीजिए। फिर आपको नीचे एक फूलों का और अक्षत का आसन देना है और उस पर माता लक्ष्मी और विष्णु भगवान की मूर्ति को स्थापित करना है, फोटो को। अगर आपके पास केवल माता लक्ष्मी की है तो आप स्थापित कर सकते हैं, विष्णु भगवान की अलग से फ़ोटो ले लीजिएगा। लेकिन ऐसा मानते हैं कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी दोनों की पूजा करनी चाहिए, किसी एक की पूजा नहीं करनी चाहिए। हालांकि होती मेन माता लक्ष्मी की है, पर दोनों की पूजा इस दिन करनी चाहिए। अब थोड़ा सा आसन दीजिएगा और आपको गणेश भगवान को स्थापित कर देना है इस तरह से, और चंद्रमा की अक्षत से ही आपको चावल से ही चंद्रमा का इस तरह से आकार दे देना है, चंद्रमा बना देना है आपको पूजा के लिए। छत पे कर रहे हैं तो डायरेक्ट आप आरती वगैरह दिखा सकते हैं, लेकिन ऐसे पे आपको चौकी पे स्थापित कर दीजिएगा चंद्रमा को। अब कलश स्थापना के लिए आप एक पीतल या तांबे के लोटे में जल ले लीजिएगा और उसमें मौली लपेट दीजिएगा, सात बार या पाँच बार मौली लपेट दिया। उसके बाद उस पर आपको स्वास्तिक बना देना है, रोली से स्वास्तिक बनाना मत भूलिएगा। इसके बाद आपका जो पास आम का पल्लव है उस पर भी आपको पीले चंदन से और रोली से सारे पत्तों पर टीका कर देना है इस तरह से, और चंदन से भी कर दीजिएगा पीले वाले। सभी पर टीका करने के बाद आपको अपने कलश में डालना है, वो है खड़ी हल्दी। खड़ी हल्दी ना मिले तो पिसी हल्दी ले लीजिएगा, थोड़ा सा अक्षत, रोली, साथ ही साथ आपको डालना है उसमें सुपारी, इलायची, दो इलायची डाल दीजिएगा और कोई सिक्का, सुपारी आपको बता ही दिया, और साथ में फूल। ये चीज़ें चार पांच चीज़ें जो बताई वो डालने के बाद कलश पर एक चावल की कटोरी रख दीजिएगा, आम के पल्लव डाल दीजिएगा, मतलब आम के पल्लव रख के उस पर कल चावल की कटोरी रख दीजिएगा और साथ में आपको नारियल स्थापित करना है। नारियल पर आप चुनरी लपेट दीजिएगा और अगर नहीं हो सकता है तो कलावा लपेट दीजिएगा। ध्यान रखिएगा नारियल ज़रूर स्थापित करें क्योंकि माता लक्ष्मी को श्रीफल बहुत प्रिय होता है, इसलिए कलश स्थापना इसमें किया जाता है ज़रूर से ज़रूर। इसके लिए कलश जो है माता लक्ष्मी का प्रतीक के रूप में जाना जाता है, तो आपको वो स्थापित ज़रूर करना है। फिर आपको हाथों में फूल और अक्षत लेकर के व्रत का संकल्प करना है। अगर आप व्रत रख रहे हैं तो, अगर ऐसे ही पूजा कर रहे हैं तो कोई बात नहीं है, लेकिन फिर संकल्प करना है और एक दीपक आपको जलाकर रख देना है। दीपक आपकी पूजा का, पूरी पूजा का साक्षी होता है, तो सबसे पहले एक दीपक जलाकर रख देंगे। अब आपके पास भगवान विष्णु के किसी भी स्वरूप की अगर मूर्ति है, मेरे पास लक्ष्मी नारायण है धातु की मूर्ति, अगर आपके पास लड्डू गोपाल है या फिर कोई और भगवान की इस तरह से धातु की मूर्ति है, तब आपको उसको विधिवत स्नान कराना चाहिए। लड्डू गोपाल है तो उनकी भी करवा सकते हैं। पहले स्वच्छ जल से स्नान कराइएगा, फिर आपको दूध, दही, शहद, इन चीज़ों से, पंचामृत से आपको पूर्ण रूप से स्नान करवाना है। गंगा जल, इन चीज़ों से सभी से आपको स्नान कराइए। लड्डू गोपाल है तो उनकी स्नान करवा दीजिएगा। उसके बाद जब आप स्नान करवा देंगे तो अंत में स्वच्छ जल से भी स्नान करवा के उनको साफ़ कर देना होता है, पूरी तरह से साफ़ कर दीजिएगा। अगर कोई धातु की मूर्ति या लड्डू गोपाल नहीं है तो आप प्रतीक के रूप में कटोरी में जल और ये पंचामृत रख सकते हैं। ये पंचामृत आपको फेंकना नहीं है, प्रसाद के रूप में यूज़ कर लेना है। आप अगर मूर्ति और वो ना हो तो कोई बात नहीं, आप फोटो को ही प्रतीक के रूप में मानकर थोड़ा सा पंचामृत ऐसे ही कटोरी में रख सकते हैं। फिर आपको विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी के प्रिय शंख और कछुआ अगर आपके पास है तो प्रिय चीज़ों को भी आपको वहाँ पूजा में शामिल कर लेना है। सभी को जल से स्नान करवा देना है विधिवत। सभी जगह पर आपने स्थापित, सभी चीज़ें स्थापित हो गई हैं, स्नान करवा दिया भगवान को। स्नान करवाने के बाद आपको उसको फूल और माला अर्पित करनी है। सभी जगह पर आप फूल चढ़ा दीजिए। विष्णु भगवान को पीले फूल प्रिय हैं तो विष्णु भगवान को पीले फूल पर चढ़ा दें। माता लक्ष्मी को लाल फूल प्रिय हैं, किसी भी तरह के फूल आप इस तरह से कलश और गणेश भगवान हर जगह पर आपको फूल अच्छी तरह से सजा देना है, चढ़ा देना है। चंद्रमा को भी जो आपने चावल के बनाए हुए हैं उनको भी फूल चढ़ाना है। चंद्रमा को सफ़ेद चीज़ें हैं इसलिए सफ़ेद फूल चंद्रमा को मैंने चढ़ाया है। गणेश भगवान को दूर्वा, उनकी प्रिय दूर्वा है, उसके बाद चढ़ा देना है। फिर आपको तुलसी माला विष्णु भगवान को चढ़ानी है। तुलसी जो है ध्यान रखिएगा, ना गणेश भगवान को चढ़ाइएगा ना माता लक्ष्मी को, आपको विष्णु भगवान को तुलसी चढ़ाइएगा। फिर आपको लेना है पीला चंदन। पीले चंदन आपको भगवान विष्णु को प्रिय है, आपको विष्णु भगवान को पीला चंदन लगाना है। कलश पर पीला चंदन लगा दीजिएगा। सभी को, गणेश भगवान को भी पीला चंदन आप लगा दीजिएगा। सभी को पीला चंदन आपने लगा दिया। फिर आपको सिंदूर लगाना है, गौरी मा, सॉरी लक्ष्मी माता को सिंदूर लगा दीजिएगा।
और गणेश भगवान को भी सिंदूर लगा दीजिएगा। फिर वस्त्र के रूप में आपको, अगर देखिए आपने वस्त्र ले रखा है, सच में आप चढ़ाना चाहते हैं तो वो वस्त्र आप चढ़ा सकते हैं, नहीं तो मौली को ही थोड़ा सा तोड़ तोड़ के धागे को सभी को वस्त्र के रूप में चढ़ा देना है। चंद्रमा पर भी वस्त्र आपको पहना देना है। फिर आपको जनेऊ लेना है और जनेऊ में हल, हल्का सा हल्दी लगा दीजिएगा और गणेश भगवान और विष्णु भगवान को जनेऊ भी चढ़ा दीजिएगा। अब आते हैं भोग प्रसाद। भोग में खीर ज़रूर शामिल करिएगा, फल मौसमी फल ले लीजिएगा, पंचमेवा ले लीजिएगा, साथ में मिष्ठान वगैरह भी ले लीजिएगा और इलायची ज़रूर लीजिएगा। माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय होती है इलायची। खीर इस पूर्णिमा का मेन प्रसाद होता है। माता लक्ष्मी विष्णु भगवान दोनों को ही खीर अति प्रिय होती है और चंद्रमा को भी खीर चढ़ाई जाती है, सफ़ेद होती है, इसलिए सभी की प्रिय खीर रखिएगा। चंद्रमा की रोशनी भी पड़नी चाहिए और मौसमी फल मतलब जितना हो सके पंचमेवा भी चढ़ा दीजिएगा जितना हो सके, क्योंकि माता लक्ष्मी के लिए ये आप कर रहे हैं व्रत और पूजा वैभव का है तो जितना आपकी सामर्थ्य है उतना चढ़ा देना चाहिए। और उसके बाद श्रृंगार सामग्री भी आपको माता लक्ष्मी को बहुत ज़्यादा नहीं, मेन मेन जो होती हैं जैसे कि चूड़ी है, बिंदी है, बिछुए है, बिछुआ अगर सामर्थ्य है तो मेहंदी है और नेल पेंट है, सिंदूर है, इस तरह की मुख्य जो चीज़ें होती हैं कम से कम पाँच सुहाग की सामग्री आपको माता को चढ़ा देना है। फिर हाथों में फूल और अक्षत लेकर के शरद पूर्णिमा की कथा आपको ज़रूर पढ़नी अथवा सुननी चाहिए और उसके बाद वो फूल आपको माँ विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी के चरणों में चढ़ा देना है। थोड़ी सी दक्षिणा जो आपकी सामर्थ्य है उस हिसाब से दक्षिणा भी चढ़ा दीजिएगा। अब आपको हवन करना है। हवन देखिए ना कर सके, हवन कोई बहुत बड़ी नहीं है, छोटे से एक कटोरी में भी आप छोटे से बर्तन में एक उसमें लेके भी हवन कर सकते हैं। छोटी सी हवन होती है, अगियारी करनी है आपको। एक कंडे ले लिए हैं, कपूर ले लीजिएगा, घी इसकी मदद से आप जला लीजिएगा, नहीं तो आपके पास आम की लकड़ी हो तो आप उससे जला लीजिएगा। हवन सामग्री बनाने की विधि मेरे चैनल पर है, आप उसे देख सकते हैं। चावल और जौ को मिला करके आपने हवन सामग्री बना लेनी है और इस तरह से उसमें बाकी पंचमेवे डाल देने हैं। हवन सामग्री तैयार है बहुत आसानी से। फिर आपको उसमें सभी देवताओं का स्मरण करते हुए जैसे ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम महालक्ष्मी नमः स्वाहा, ओम चंद्रमाय नमः स्वाहा, इस तरह से कहते हुए ओम कुलदेवताय नमः स्वाहा, ओम स्थान देवताय नमः स्वाहा, सबका स्मरण करते हुए आपको आहुतियाँ देनी हैं। फिर अंत में जो है सुपारी और इलायची भी ज़रूर डालिएगा। भोग जो आपने चढ़ाया है थोड़ा थोड़ा सा भोग भी उस अगियारी में आपको समर्पित कर देना है। सुपारी डाल दीजिएगा। अंत में चारों तरफ जल डाल दीजिएगा। इस तरह से आपकी छोटी सी हवन पूरी हो जाएगी। अब आपको करनी है आरती। आरती के लिए एक थाली लीजिएगा, उसमें स्वास्तिक बना लीजिएगा, फूल माला फूल डाल दीजिएगा और कपूर से और घी के दिए से आपको आरती करनी है। आरती में आप पहले श्री गणेश भगवान की आरती कर लीजिएगा, फिर माता लक्ष्मी की आरती, चाहे तो आप ओम जय जगदीश हरे कर लीजिएगा या फिर माता लक्ष्मी की जो आरती होती है वो आरती आप कर सकते हैं, जय लक्ष्मी माता।
आरती करने के बाद आपसे पूजा में जो भी गलती हो गई है, त्रुटि हो गई है, भूल चूक हो गई है, उसके लिए आपको क्षमा मांग लेनी है माता से अनजा कि हमसे अनजाने में गलती रह गई है। चंद्र देवता की भी आरती करना मत भूलिएगा। छत पे कर रहे हैं तो डायरेक्ट आप आरती कर सकते हैं। इस तरह से आपकी पूजा पूरी हो जाती है चंद्रोदय के बाद। पूजा करने के बाद आप एक लोटा जल और उसमें सफ़ेद मिष्ठान डाल हाथ में ले लीजिएगा और आपको चंद्रमा को भी अर्घ देना है, चंद्रमा को भी दीपक जला देना है। छत पर जाइएगा, चंद्रमा को अर्घ दे दीजिएगा, एक दीपक वहाँ जल जलाकर रख दीजिएगा और फूल भी चढ़ा दीजिएगा, साथ में चंदन डाल दीजिएगा। इस तरह से शरद पूर्णिमा की पूजा पूर्ण होती है। शाम के समय चंद्रोदय के बाद ये पूर्णिमा पूजा की जाती है। आप सभी को पूजा का अगर वीडियो पसंद आया हो, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा। आप सभी को शरद पूर्णिमा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये जो आपने प्रसाद चढ़ाया हुआ होता है, ये आपको थोड़ा देर चंद्रमा के उजाले में खीर जैसे नीचे ही किया है तो कोई बात नहीं है, पर थोड़ा सा छत पे रख दीजिएगा तो वो प्रसाद बाकी आप सभी को बांट सकते हैं।